जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study Kundan Kumar में। आज बात करेंगे history class 12th chapter 4, जिसका नाम है विचारक विश्वास और इमारतें। और इस वीडियो में आप सबके लिए Subjective Question कराने वाले हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये जो चैप्टर 4 आज आपको पढ़ा रहे हैं, इससे आपके बोर्ड एग्जाम में कम से कम 7 नंबर से लेके 10 नंबर के बीच आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है कि सर ये 7 से 10 नंबर पूछेगा या नहीं पूछेगा, तो आप क्वेश्चन बैंक खोल लीजिए और वहां पर 5 साल का ही चेक कीजिए और आपको 100% आपको यहाँ पर मिलेगा महावीर स्वामी, जैन धर्म, ये जो है इन सब के बारे में, गौतम बुद्ध, ये सभी के बारे में आपको प्रश्न पूछा गया है। तो प्लीज आप पहले चेक करना है तो चेक भी कर सकते हैं, लेकिन हम आपको जरूर कहेंगे कि 100% आपको यहां से 7 नंबर से लेके 10 नंबर के बीच आपको प्रश्न पूछेगा तो पूछेगा। बशर्ते आपको क्या करना पड़ेगा, सबको आपको अच्छे तरह से याद करना पड़ेगा और अच्छे से समझ के आपको वहां पर लिखिएगा तो आपको 100% मिलेगा तो मिलेगा। तो चलिए हम यहाँ से आगे क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अभी तक आप चैप्टर 4 का full chapter explanation with notes वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले वो देख लीजिए, क्योंकि नोट्स अगर आप अच्छे से समझे रहिएगा तब आपको सब्जेक्टिव जो है ना बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आएगा। तो पहले नोट्स वाला वीडियो देख लीजिए, जिसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहां पर क्लिक करके आप चैप्टर 4 को अच्छे तरह से देख लीजिएगा। फिर उसके बाद हम आपको ऑब्जेक्टिव करा देंगे, तो आपको 7 से 10 नंबर आपको कोई नहीं रोकेगा, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं टेलीग्राम अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं या PDF लेना चाहते हैं तो Google पे आप जाके Search कीजिएगा Self Study Kundan Kumar, तो वहां पे आपको पूरा PDF नहीं मिलेगा, पहले ही बता दिया जाता है। सिर्फ आपको यहाँ पर जो है ना एमसीक्यू मिलेगा, बाकी जो है notes, subjective, model paper, question bank है, ये जितने भी आपको आते हैं ऑथर में वो सारा का सारा पेड ग्रुप में मिलेगा। अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे या इस नंबर पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका कुछ आपको फीस देना होगा, उसके बाद वहां पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये सब जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये हम पहले बता दिए हुए हैं, पर हम ये तो आपको नहीं कहेंगे ये वाला पढ़ने के लिए, लेकिन, लेकिन ये जो जैन धर्म जो देख रहे हैं जिसमें महावीर स्वामी के बारे में वर्णन किया गया है, ये आप 100% याद कर लीजिए कैसे भी, जिसमें बहुत सारा इंपॉर्टेंट, ये सब देख रहे हैं जितना भी ग्रीन कलर से किया गया, ब्लू कलर किया गया है, वो सारा का सारा इंपॉर्टेंट है।
जैन धर्म के सिद्धांत वगैरह दिए गए हैं, ये महावीर स्वामी के जो जो उपदेश दिए गए हैं, श्वेतांबर और दिगंबर के बारे में बताया गया है। तो एक बार आप जरूर वो पहला वीडियो देख लीजिए जिसमें बौद्ध धर्म के बारे में दिया गया है। और बौद्ध धर्म कह सकते हैं हजार परसेंट आपको देखना है तो देखना है कैसे भी, क्योंकि गौतम बुद्ध से आपके बोर्ड एग्जाम में हर साल ये दो चार प्रश्न पूछता ही है, पूछता ही है, ठीक है, इससे रिलेटेड, ठीक है। तो जरूर आप इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। देख पा रहे होंगे आप स्क्रीन पे प्रथम जैन संगीति, ये सब आपको एमसीक्यू में पूछता है। किसे पूछता है कि प्रथम जैन संगीति कब हुई थी, कहाँ पर हुई थी, इन सब के बारे में आपको जो है ऑब्जेक्टिव में पूछेगा। जो बौद्ध धर्म के पतन के बारे में पूछेगा, संप्रदाय के बारे में पूछेगा, तो ये सब जरूर आपको पूछेगा तो पूछेगा। तो प्लीज ये त्रिपिटक जो है ये भी पूछा गया प्रश्न है आपके बोर्ड एग्जाम में, तो प्लीज आप जाके पहले वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। और आज का जो क्लास है स्पेशली M.V.V.I subjective question का है, जो आपको शुरू से लेके अंतिम तक देखना है, क्योंकि यह वीडियो जो हो सकता है 40 से 45 मिनट का प्लस हो सके, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन हम आपको इतना इजी में समझाएंगे कि आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर सबसे पहले हम कलर चेंज कर लेते हैं, ब्लू कलर कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम क्लास स्टार्ट करें उससे पहले मेरे प्यारे बच्चों, हम एक बार आप सभी बच्चों को जरूर कहेंगे कि अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज आप लाइक कर दीजिए और एक बार अपने दोस्तों को जम के शेयर कर दीजिए। अगर आप इतना थोड़ा सा मेरा मदद करना चाहते हैं तो अपने दोस्तों को एक बार जम के शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अब चलिए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास बहुत ही मजेदार होने वाली है, आपको शुरू से लेकर अंत तक देखना है। अगर आप ईयरफोन लगा लेते हैं तो आपके लिए और बेस्ट होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम एक नंबर से स्टार्ट करते हैं और एक नंबर में क्या कहा जा रहा है कि स्तूप, चैत्य एवं बिहार से आप क्या समझते हैं। सबसे पहले आप कहाँ से रह रहे हैं? बहुत बच्चे झारखंड से भी होंगे, उत्तर प्रदेश से भी होंगे, हिमाचल प्रदेश से भी होंगे, हरियाणा से भी होंगे, और अधिकतर जो बच्चे होंगे वो बिहार से होंगे। और ये जो बिहार नाम पड़ा क्यों है इसके बारे में भी अभी आपको यहीं पे पता चल जाएगा। तो सबसे पहले स्तूप दिया गया है, चैत्य दिया गया है, उसके बाद बिहार दिया गया है। तो महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद उनके अस्थियों पर बनाए गए समाधि के स्तूप कहते हैं। और यहाँ पर जो महापरिनिर्वाण जो शब्द का यूज किया गया है इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका जो एक ही शब्द में आप ले सकते हैं, स्वर्गवास कर गए। कहाँ चले गए? स्वर्ग। एक तरह से कह सकते हैं उनका मृत्यु हो गया, उसे ही महापरिनिर्वाण कहा गया है। और उसके जो समाधि होता है, जैसे उसे कहते हैं राख वगैरह हो गया या उसके कुछ हड्डी हो गया, उसी को आठों भागों में बांट दिया गया। क्या किया गया? आठों भागों में बांट दिया गया और वहां पर स्तूप बनाया गया। कह सकते हैं बड़ा बड़ा मंदिर कह सकते हैं, उस तरह से बनाया गया था, उसे ही हम स्तूप कहते हैं। ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
ये चैत्य क्या है? हाँ, बौद्ध धर्म में पूजा स्थल को चैत्य कहते हैं। पहले आपको पता होगा कि बौद्ध धर्म में पूजा वूजा नहीं होता था, मूर्ति पूजा ये सब नहीं होता था, लेकिन बाद में धीरे धीरे कनिष्क के बाद जो है वो होना स्टार्ट होने लगा, तो उसे चैत्य कहते हैं। इसका निर्माण संभवतः पहाड़ी के ऊंचे भाग पर किया जाता था, जो कि ज्यादा खासकर इंपॉर्टेंट नहीं, बट याद कर सकते हैं। अब ये जो बिहार नाम पड़ा है किसके लिए? तो बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को हम विहार कहते हैं। क्या कहते हैं? ये जो बौद्ध भिक्षु जैसे कह सकते हैं महावीर स्वामी हो गया, गौतम बुद्ध हो गया, इन सब के निवास स्थान को ही हम क्या कहते हैं? विहार कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में डिटेल में और कभी दूसरे दिन समझा देंगे, राइट। अब चलिए आपके सामने दूसरा प्रश्न जो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कह सकते हैं स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा, ये प्रश्न आने का चांस है। कहा जा रहा है कि चौथी बौद्ध संगीति क्यों बुलाई गई तथा इसका क्या महत्व है। देखिए ये जो चौथी बौद्ध संगीति जो हुई थी, आपको पता है कि प्रथम, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चार चार बौद्ध संगीति हुई थी और क्यों बुलाई गई थी इसका महत्व आपको लिखना है। तो चलिए हम उत्तर यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले तो कहा जा रहा है कि गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण का अर्थ क्या होता है, अब आप कमेंट करके बताइए। महापरिनिर्वाण का अर्थ क्या होता है प्यारे, एक बार आप सब फटाफट कमेंट करके जरूर बताइएगा। महा सॉरी गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के पश्चात समय समय पर बौद्ध धर्म के वर्णन हेतु अनेक बौद्ध सभाओं का आयोजन किया गया। अब इसमें क्या कहा जा रहा है ये शब्द को समझाते हुए चलेंगे ताकि आपको अच्छे से मजा आ जाए, ठीक है। तो महापरिनिर्वाण जैसे उसका मृत्यु हो गया, उसके बाद क्या हुआ, समय समय पर नहीं होता है कि किसी अस्थिया को बरकरार रखने के लिए उसको कुछ ना कुछ, जैसे हिंदू धर्म है, ठीक है, और हिंदू धर्म पूरे तरह से समाप्त हो जाएगा मान लीजिए, तो उसको बरकरार रखने के लिए कोई ना कोई तो चाहिए ना। तो उसी तरह ये जो गौतम बुद्ध है, मतलब कह सकते हैं बौद्ध धर्म को नियमानुसार रखने के लिए, चालू रखने के लिए समय समय पर बौद्ध धर्म का वर्णन हुआ, ठीक है, और इसे बौद्ध सभाओं का आयोजन किया गया, मतलब अनेक बौद्ध भिक्षु से उन सबको बुला को बुलाकर क्या किया गया, ठीक है, जिसे बौद्ध संगीति के नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं? बौद्ध संगीति के नाम से हम जानते हैं। प्रथम बौद्ध संगीति में कनिष्क के शासनकाल में कश्मीर के कुंडलग्राम में वासुमित्र की अध्यक्षता में की गई थी। इस संगीति का मूल्य उद्देश्य बौद्ध संतों के आपसी विवाद को दूर करना था। देखिए प्रथम का प्रथम बौद्ध संगीति हुई है, फिर कनिष्क ने भी करवाया है शासनकाल में, फिर कश्मीर में भी हुआ है, कुंडलग्राम में भी हुआ था। तो इन सब में क्या था, ये जो नहीं होता है कि बौद्ध भिक्षु इन सब के बीच में जो होता है मतभेद होने लगता है। जब कोई बड़ा सा लीडर जो मर जाता है, जैसे समझ सकते हैं कि एक एक घर में चार बेटा है, ठीक है, कितना बेटा है, चार बेटा है, और इसकी एक पिता है, और इसका पिता जब मर जाता है ना तो चारों भाई में क्या होते हैं, आपसी विवाद होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है, तो उसको समझाने वाला एक ही होता है, कौन होता है, माँ होती है। तो फिर माँ समझा के उसको कैसे न कैसे रखती है, ठीक है। ये आप समझ में आ रहा है ना, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा तो प्लीज एक बार लाइक का बटन दबाते हुए चलेगा, मजा आ जाएगा, ठीक है।
अब आगे देखिएगा यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि इस बौद्ध संगीति का मूल्य उद्देश्य यह था कि इसमें पहली बार संस्कृत भाषा का प्रयोग किया गया। पहली बार कौन सी भाषा का? संस्कृत भाषा का प्रयोग किया गया। बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ त्रिपिटक पर विभाषा शस्त्र नामक टीका लिखी गई। इस संगीति में बौद्ध धर्म हीनयान और महायान नामों में बट गया। मतलब कि जो है ये है ना बौद्ध संगीति, वो हीनयान और महायान संप्रदाय में बट गया। और ये हीनयान क्या होता है और महायान क्या होता है, ये आपको आगे वाले प्रश्न में आपको आ गया। यहाँ ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये भी है। कहा जा रहा है कि हीनयान और महायान से आप क्या समझते हैं, हीनयान और महायान से आप क्या समझते हैं, तो इसके बारे में समझते हैं। तो उत्तर में आपको सबसे पहले लिखना है कि हीनयान और महायान बौद्ध धर्म की दो अलग अलग शाखाएं हैं। शाखाएं मतलब समझते हैं, जैसे दो पुस्तक होता है, दो भाई होता है, दो बहन होता है, इस तरह से दो गर्लफ्रेंड होता है, उस तरह से जो होता है वो भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कि हीनयान और महायान क्या है, अलग अलग दो बौद्ध धर्म की शाखाएं हैं। चौथी बौद्ध संगीति जिसका आयोजन कश्मीर के कुंडल ग्राम में कनिष्क के शासनकाल में आयोजित किया गया था। अब याद रखिएगा ये प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है। कहा जाएगा कि जो चौथी बौद्ध संगीति है वो किसके शासनकाल में हुई थी, तो कनिष्क के शासनकाल में। किसके? कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। कहाँ हुआ था? तो कश्मीर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कश्मीर में हुआ था। याद रखिएगा, यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका उद्देश्य बौद्ध संतों के आपसी मतभेद को दूर करना था। मतलब नहीं होता है कि जैसे जैसे समय बीत जाता बीतता जाता है वैसा ही बीच में मतभेद मतलब कि दुश्मनी विवाद वाद बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ये जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी उसमें आपसी विवाद को दूर करना चाहते थे। लेकिन इस बौद्ध संगीति में महात्मा बुद्ध को ईश्वर मानने और महापुरुष मानने पर बौद्ध धर्म दो संप्रदायों में बट गया। अब देखिए, एक था ईश्वर और एक था महापुरुष। जैसे ये जो महात्मा बुद्ध थे, इसे कोई ईश्वर की उपाधि दे दिया और कोई कहा कि महापुरुष है, ऐसा पुरुष कहीं नहीं है, ये ईश्वर है, भगवान का कंपेयर करने लगे, ठीक है। तो ये क्या हुआ, अलग अलग संप्रदायों में बट गए। इसमें महायान महात्मा बुद्ध को ईश्वर के रूप मूर्ति बनाकर पूजा करने लगा तथा हीनयान उनके सिद्धांतों में विश्वास करके आ, उसका प्रचार प्रसार करने लगा, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं। अब हम आपको अच्छे से समझाते हैं यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर जैसे मान ले सकते हैं कि आप जैसे आपके घर में परिवार में देखिएगा तो कोई पूजा पाठ करने में बहुत अच्छा होता है, कोई नहीं होता है। तो यहाँ पर इस तरह से समझ सकते हैं ये लोग है, ठीक है।
ये लोग हैं और ये भी लोग हैं। तो ये जो लोग हैं ये मूर्ति पूजा, कहे कि ये ईश्वर है, इसको मूर्ति बना के अच्छा से पूजा पाठ करने लगे। और ये जो थे, ये व्यक्ति जो थे, ये हीनयान महायान जो कह सकते हैं, ये क्या किए उनके सिद्धांतों के, जैसे महात्मा बुद्ध जो सिद्धांत वगैरह दे दिए होंगे कि इस तरह से ब्रह्मचारी है फलना चिलना नहीं करना चाहिए, ब्रह्मचारी का पालन पालन करना चाहिए, तो उसका प्रचार प्रचार करने लगे। ये हीनयान। और महायान किसका करने लगे? मूर्ति पूजा करने लगे। ये इंपॉर्टेंट है, फिर भी आप याद कर लीजिएगा बढ़िया से, ठीक है। अब देखिए पीटक क्या है, पीटक, पीटक त्रिपिटक होना चाहिए यहाँ पर, त्रिपिटक, ठीक है, त्रिपिटक आप याद रखिएगा। त्रिपिटक क्या है, तो यहाँ पर हम त्रिपिटक लिख देते हैं, आप याद लिख लीजिएगा। त्रिपिटक जिसका शाब्दिक अर्थ टोकरी होता है, क्या होता है त्रिपिटक जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है प्यारे? टोकरी होता है। यह बौद्ध धर्म की सबसे प्रमुख ग्रंथ है। क्या है यह बौद्ध धर्म की क्या है? सबसे प्रमुख ग्रंथ है। इसकी संख्या तीन है। कितनी है इसकी संख्या कितनी है प्यारे? कमेंट करके बताइएगा। तीन है। क्या है? तीन है। इसीलिए इसे त्रिपिटक कहते हैं। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? त्रिपिटक कहते हैं। इसमें है सूत पिटक है, विनय पिटक है और अभिधम्म पिटक है। इसीलिए इसे त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें तीन पिटक है, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है बहुत बार। अब देखिए ये पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है कि जैन धर्म के त्रिरत्न के बारे में आप क्या जानते हैं? जैन धर्म के त्रिरत्न के बारे में आप क्या जानते हैं? तो आपको उत्तर में लिखना है कि त्रिरत्न महावीर स्वामी ने कर्म फल से छुटकारा पाने के लिए त्रिरत्नों को अपनाने पर बल दिया है। कह रहा है कर्म फल नहीं आता है कि अरे भाई हम परीक्षा की तैयारी करते रहे, हम तो परीक्षा की तैयारी तो कर, करै छियै, लेकिन की हमरा भगवान अच्छा खासा देखते कि नहीं देखते कोई ठीक है, तो वो आपको उस पे कहा गया। तो ये किसके द्वारा? महावीर स्वामी के द्वारा बोला है कि कर्म फल के छुटकारा पाने के लिए। तो इसमें कौन कौन बोले हैं? समय ज्ञान, सच्चा एवं पूर्ण ज्ञान का होना ही समय ज्ञान है। कहा जा रहा है कि सच्चा एवं पूर्ण ज्ञान का नहीं होता है कि आप मेच्योर है कि नहीं है, आप कोई चीज के काम कर रहे हैं उसके लिए आप मेच्योर है या नहीं है, तो ये आपको समय ज्ञान में आता है। समय के दर्शन में क्या है? सत्य में विश्वास एवं यथार्थ ज्ञान के प्रति श्रद्धा के समय दर्शन कहलाता है। मतलब कि सत्य में हमेशा विश्वास रहना चाहिए और यथार्थ मतलब कि जितना ज्ञान मिल जाए वो उतना की प्राप्ति रहना चाहिए, आपके समय दर्शन में आता है। समय आचरण क्या है? सच्चा आचरण एवं सांसारिक विषयों से उत्पन्न सुख दुख के प्रति समभाव के समय आचरण होता है। नहीं कहता कि इसका जो आचरण कैरेक्टर पे ले सकते थोड़ा मोड़ा ये भी होता है, ठीक है। तो ये भी प्रश्न आपके लिए ठीक ठाक था, जरूर आप इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है।
अब देखिए बौद्ध धर्म, देखिए हम आपको फिर से बता देते हैं, कम से कम सात नंबर से दस नंबर पूछेगा तो पूछेगा, बशर्ते आपको सारा का सारा प्रश्न आपको अच्छे से याद होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव भी कम से कम दो से तीन नंबर पूछ लेता है, दो नंबर भी ऐसे ही पूछ ही लेता है, तो मेरे ख्याल से सात नंबर तो जरूर पूछिएगा, पूछेगा तो पूछेगा, ठीक है। चलिए बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग को लिखे, बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग को लिखे तो यहाँ पर जो है बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग में सम्यक दृष्टि, क्या है? सम्यक दृष्टि, सम्यक वाणी, सम्यक संकल्प, सम्यक कर्म, सम्यक व्यायाम, सम्यक ये कुछ होगा, सम्यक समृद्धि, सम्यक समाधि, ये आठ है, ये आप जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपको रटना ही पड़ेगा, इसमें कोई ट्रिक वगैरह नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कहा रहा है कि बौद्ध संगीति क्यों बुलाई गई, इसका क्या उद्देश्य था। तो ये बौद्ध संगीति जो बुलाई गई थी या उसका जो आयोजन किया गया था, क्यों किया गया था कि बौद्ध भिक्षुकों के बीच में जो है आपसी विवाद को दूर करने के लिए बौद्ध संगीति किए गए थे। और ये जो महात्मा बुद्ध है, इसके जो जो प्रचार प्रचार दिए थे, आ, क्या कहते हैं, नियम वगैरह लागू किए थे, उसको बरकरार रखने के लिए बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है। तो हम उत्तर में देखेंगे कि बौद्ध शिक्षक को, चलिए अब आगे चलते हैं। थोड़ा सा कोई आदमी आ गया था जो कि बक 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 कर रहा था, तो उसे थोड़ा सा बात करने लगे तो थोड़ा सा बंद कर दे, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। बौद्ध भिक्षुओं के बीच आपसी विवाद को दूर करने के लिए तथा बुद्ध के विचारों को फैलाने के लिए बौद्ध संगीति बुलाई गई थी। इसका आयोजन चार बार किया गया था। देखिए ये क्या कह रहा है कि जैसे आपके घर में कोई होगा, ठीक है, और वो कहते थे उसका नियम, जैसे आपके पापा दादा, दादा का ही मान लीजिए, और वो दादा आपके एक्सपायर है, तो नियम कुछ ना कुछ किए होंगे और उसको संगीति फलना चिन्ना रखे होंगे रीति रिवाज, ठीक है। तो उसी प्रकार बौद्ध संगीति, जैसे महात्मा बुद्ध जो है वो संग कुछ कुछ विचार दिए हुए थे। यहाँ पर कह रहा है कि बौद्ध भिक्षुकों के बीच आपसी विवाद नहीं होता कि लड़ाई झगड़ा मारिए देबो तोरा, छोड़ देबो कि तू बड़ा टक देख रहते रहे छे, तो वो आपसी विवाद को दूर करने के लिए, छुड़ाने के लिए, हटाने के लिए तथा बुद्ध के विचारों को फैलाने के लिए, जो महात्मा बुद्ध है कुछ कुछ विचार वगैरह दिए थे, उसको फैलाने के लिए संगीति की गई थी। वो इस ये चार बार हुआ था। कितने? चार बार। सबसे पहले जो है प्रथम बिहार के राजगीर में हुआ था। कब हुआ था? प्रथम जो बौद्ध संगीति हुई थी वो कब हुई थी? राजगीर में हुआ था, राजगीर में हुआ था। और दूसरा वैशाली में, तीसरा पाटलिपुत्र में, और चौथा कुंडल ग्राम में। ये कह सकते हैं वीवीआई है ऑब्जेक्टिव के लिए, जरूर आप इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये वही इस पे याद कर सकते, मेरे मेरे सास के चार पुत्र, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। अरे मेरे सास के चार पुत्र चारों बदमाश, इस तरह से आप चारों के चारों बदमाश मतलब बिहार। <laughs> बिहार में ही सब हुआ है, एक खाली आपको कश्मीर में हुआ है, राइट। अब देखिए ये वाला जो है ना आपके, ये वाला कह सकते हैं, ये भी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और अकॉर्डिंग टू मी इसमें जो है ना आ, आपके जो क्वेश्चन बैंक में पूछा गया है बहुत बार, ये देखिएगा तो ठीक है।
आठ नंबर में कहा रहा है कि श्वेतांबर और दिगंबर से आप क्या समझते हैं? श्वेतांबर और दिगंबर से आप क्या समझते हैं? तो आपको उत्तर में लिखना है कि श्वेतांबर और दिगंबर जैन धर्म की दो अलग अलग शाखाएं हैं। क्या है ये जो श्वेतांबर और दिगंबर जो है ये जैन धर्म के किसके हैं? जैन धर्म की दो अलग अलग शाखाएं हैं, ठीक है। महावीर के मरने के बाद मगध में भयंकर अकाल पड़ गया। अकाल मतलब समझते हैं ना, यहाँ पर भूखमरी ये सब समस्या, कुछ ना कुछ समस्या, जैसे पानी नहीं मिल रहा है तो क्या है, अकाल का समय है। अनाज नहीं मिला, अकाल का समय है। पैसा नहीं मिला, अकाल का समय। नहीं कहते रे भाई हमरा पास बड़ी दिक्कत छौ, की कहियो, हमर पूरा धन नहीं एको रुपया बचल छै, वो जहरो खाए लगी जब पैसा रहती है तो जहर खा के मर जाती है, वो सब वो तो हो जाता है, वो किस समय, अकाल के समय ही होता है, राइट। आगे चलते हैं तो वहां पर कहा जा रहा है आगे कि अकाल के दौरान कुछ संत भद्रबाहु के नेतृत्व में दक्षिण भारत चले गए और कुछ संत स्थूलभद्र के नेतृत्व में मगध में रह गए, वह वहीं पर वही बार रह गया, ठीक है। अकाल की समाप्ति के बाद जब दोनों संत एक जगह इकट्ठा हुए, मतलब नहीं होता कि अकाल समाप्त हो गए, ए आप चलना बढ़िया खत्मे हो गए, चल अब चले छे अथी तोरे, हाँ तो मतलब अब वो तो हो गए, ठीक है, तो इकट्ठा हो गए दोनों के दोनों, तो दो तो वर्चस्व को लेकर, तो दोनों में क्या हो गया, वर्चस्व को लेकर विवाद छिड़ गया। किसमें? ये है श्वेतांबर और दिगंबर में, कह सकते हैं स्थूलभद्र और कौन में, दोनों के बीच में हो गया स्थूलभद्र और एक और नाम है भद्रबाहु के बीच में विवाद उत्पन्न हो गया, जिससे जैन धर्म दो गुटों में बट गया। क्या हुआ, ये जो जैन धर्म है ये दो गुटों में बट गया है। इसमें कुछ संत ने भद्रबाहु के नेतृत्व में वस्त्र त्याग दिया, जिसे दिगंबर कहते हैं, और बिना वस्त्र, बिना कपड़ा के रहना। तो कुछ संत स्थूलभद्र के नेतृत्व में श्वेत वस्त्र धारण किया, तो उसे श्वेतांबर कहा जाता है। अब आपको सीधा सीधा आपको एक बार कमेंट करके बता देना है कि श्वेतांबर का अर्थ क्या होता है प्यारे, फटाफट बता दीजिएगा। अब आपको कमेंट करके बताना है कि ये जो श्वेतांबर है, यहाँ पर दिखा रहे हैं हम आपको, आ, हाँ, ये श्वेतांबर का अर्थ क्या होता है और दिगंबर का अर्थ क्या होता है। श्वेतांबर का अर्थ बोलेगा सर, जो श्वेत वस्त्र धारण करता है उसे हम श्वेतांबर कहते हैं, और दिगंबर का अर्थ उसे कहा जाता है जो कपड़ा नहीं पहनता, मतलब कि वो नग्न रहता है। और ये जो दिगंबर वाला है वो भद्रबाहु ने नेतृत्व किया था, और ये जो श्वेत वस्त्र धारण करने वाला कौन था, ये स्थूलभद्र था। इनका थोड़ा सा विचार सही भी था, एक तरह से नग्न रहना एक तरह से बहुत ही पाप के लायक एक तरह से हो सकता है, समाज में आप किस तरह से रहिएगा ये बेकार है, ठीक है। इसी के कारण इसका दबाव धीरे धीरे खत्म हो गया ये, ठीक है। अब आगे देखते हैं नौ नंबर में क्या कहा जा रहा है कि महावीर स्वामी के द्वारा दिए गए पांच उपदेश। महावीर स्वामी ने पांच उपदेश दिए हैं और ये आपको अपने लाइफ में भी फॉलो जरूर करना चाहिए, बट बहुत ही कम हो पाता है, आ, हम सबसे भी नहीं हो पाता, आपसे भी होगा कि नहीं होगा तो अलग बात है, बट कर पाइएगा तो जरूर हो सके तो आपसे अच्छी बात है।
उत्तर में देखते हैं, कहा जा रहा है कि महावीर स्वामी ने अपने शिष्य को कष्टों से निवारण के लिए न अभी बताए थे, अरे भाई की कहियो हमर घर वाले, घर वाले कहा गेलो हमर गर्लफ्रेंड जे हो ना छोड़ देलको, जहरे खा के मर जाए छो, तो वही सब निवारण के लिए कुछ न कुछ उपाय है। तो महावीर स्वामी ने अपने शिष्यों, मतलब शिष्यों कह लीजिए या आप जैसे आदमी को कह लीजिए, उनसे कष्टों से निवारण के लिए तथा मुक्ति की प्राप्ति के लिए पांच महाव्रत का उपदेश है। मुक्ति के लिए भी, मुक्ति समझते हैं ना, अरे भाई हम अपन घर वाली से बड़ा परेशान भए गेल छियै, हम मर जेती से बढ़िया, ये नहीं रहती से ठीक है, तो मर जाना है वो सबसे बढ़िया कहते हैं। तो महाव्रत भी बताया गया है, ठीक है, उपदेश दिया गया है, जिसे ही पांच महाव्रत कहते हैं, जो इस प्रकार है। क्या है? जो इस प्रकार है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए सत्य, अब सत्य तो बोला ही नहीं पतो, अब सच, सच बात तो बोल नहीं पाबे कहियो कि बीवी के पास तो और नहीं, और गर्लफ्रेंड के पास तो और नहीं, और बाप महतारी के पास तो और नहीं बोलबे भी सत्य का है, तो कुछ न कुछ झूठ बोलबे करबे, चाहे पैसा दे पचास रुपया लेबे और जब भी कुछ और करे ना। चल ये बताओ सत्य के बारे में, तो कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। अरे भाई सत्य हमारा रिवाज का नहीं है, ठीक है, अर्थात हमेशा सत्य बोलना चाहिए। किसके द्वारा बोला गया है? ये महा, महावीर स्वामी के द्वारा, ठीक है। अहिंसा में क्या है कि कभी हिंसा मतलब मार काट नहीं करिए, मतलब नहीं होता तो उसको मार पीट कर ले छे, हमरा के टच कर लेते, तो वो सब काम नहीं करिए कभी, ठीक है, नहीं करना चाहिए। ये हो गया। अस्तेय, अस्तेय मतलब होता है कि कभी चोरी नहीं करना चाहिए, ये रियलिटी है, ये थोड़ा सा मेरे लाइफ में हो सकता है फॉलो और हुआ भी रहेगा ये लाइफ में। अस्तेय चोरी मत करना, ये जरूर रहना चाहिए। बाकी अहिंसा, मार काट ये सब रहना चाहिए। झूठ बोलना जरूरी है लाइफ में, नहीं तो तहस नहस हो सकता है जिंदगी का। अपरिग्रह, धन का संग्रह नहीं करना चाहिए, ये तो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। हम तो चाहते हैं कि धन संग्रह करना चाहिए, ये हम मानते हैं। ब्रह्मचर्य, इंद्रियों को वश में करना चाहिए, अर्थात शादी विवाह नहीं करना चाहिए। अरे भाई शादी विवाह नहीं करबे तो तू रड़बे कर लेबे, नहीं कहबे कहावत है, <laughs> तो वह कहबे तो, तो वो बे-, बेकार है। मतलब कि देखिए एक के वो जो है ना महावीर स्वामी के द्वारा, वो एक के द्वारा तो, तो स्वर्ग नहीं प्राप्त कर सकै छै ना, तो ओकरा लिए चाहिए तोरा कै गो, कम से कम कै गो चाहिए बता। तो ये अस्तेय से नहीं ना स्वर्ग प्राप्त करबे, ये सब रहे के चाहिए। तो तोरा पास हो ये सब कर पेबे, तो ये सर नहीं कर पावे तो छोड़ दे, जे चल रहा चले दे, ठीक है। चलिए आप देखिए, अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज, इतना हंसी मजाक के एंटरटेनमेंट के साथ हम पहली बार ही पढ़ा रहे हैं, रियलिटी बता रहे हैं। हमको लगा कि हाँ कुछ एंटरटेनमेंट बच्चों को देना चाहिए। इसमें क्या होता है बच्चे बोरिंग हो जाते हैं, और ये हम अपने लाइफ के बारे में रिलेट करके बताते हैं, ठीक है। ये जितना भी हो रहा है थोड़ा मोड़ा जो टोन मार देते हैं सब अपने ऊपर लेके मारते हैं ताकि आपको समझ में अच्छा आए। और मुझे उम्मीद है कि इस कमेंट बॉक्स में आप अच्छा कमेंट करके जाएंगे, ये जो कमेंट वगैरह जरूर करके जाइएगा, ठीक है।
दसवां नंबर देखिए क्या करा कि बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य को लिखे या बुद्ध के उपदेशों को लिखे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है उत्तर में देखिएगा कि महा बुद्ध धर्म, बौद्ध धर्म है तो उसके चार आर्य सत्य, सत्य मतलब समझते हैं, अभी जस्ट बता ही दिए, या बुद्ध के उपदेश को लिखे। तो कहा जा रहा है कि बौद्ध धर्म एक बुद्धिवादी धर्म या इनमें अंधविश्वासों का कोई स्थान नहीं था। बुद्धिवादी या अंधविश्वास, अंधविश्वास समझते हैं ना, अब एक अंधविश्वास आजकल का अभी भी है, ठीक है। बाम मतलब कि जैसे होता है ना, अब रियलिटी बता रहे हैं, वो सब तो हमसे खेल गए है, वो सब मत बोलिए। ये जो अंधविश्वास क्या होता है प्यारे, न कहे छै कि हमरा बिना वो दूसरा के हो ही नहीं सकै छै, हमर है तो है, लेकिन अगर आप दो साल किसी के लड़की को या किसी लड़का को अफोर्ड करते हैं, बढ़िया से रहते हैं उसके साथ, और किसी के देख लेते कि उसके साथ वो चला गया, तो आपको कितना बुरा लगेगा, वाह हाय हाय, ये हो पाता है, राइट। आगे चलते हैं। तो बौद्ध धर्म के अनुसार जीवन का अंतिम लक्ष्य निर्माण की प्राप्ति, निर्माण मतलब स्वर्ग वगैरह का प्राप्ति एक ही लक्ष्य होना चाहिए। महात्मा बुद्ध ने धर्म का जो उपदेश देते हुए कहा है कि धर्म वही है जो वीतराग का उपदेश देता है, वीतराग का उपदेश देता है, जो इच्छाओं का दमन करता है। वाह वाह वाह, धर्म वही है जो इच्छाओं का दमन करता है, मतलब अपना इच्छा, हमारा पास सफारी रहती है, हमारा पास वो गाड़ी रहती है, तो हमारा पास चार चार गो लड़के रहती है, वो सब का है इच्छा है, तो वो सबको त्यागना है, क्या है, त्यागना है, तो वही धर्म है, ठीक है। आ, और ये ना हो कि हिंदू मुस्लिम में लड़ाई करा दे छे, और ये नेता वाला काम तो और नहीं जल्दी करेगा चाहे, समझ है। अब आगे देखिए, गौतम बुद्ध ने संसार को दुखों से परिपूर्ण माना और कहा कि संसार दुखों से भरा है। बिल्कुल, ये जो संसार जो है दुखों से भरा पूरा है, और यहाँ पर हर व्यक्ति के पास कुछ न कुछ दुख है ही है, चाहे आप हो या हम हो या कोई भी हो, कुछ न कुछ दुख है। आप अगर मान लीजिए सर हमको कथी के दुख है, हमारा पास न लड़की है न कुछ ना है, कुछ के दिक्कत न है, तो पढ़ाई के दुख ना है कि सर पढ़े में मन न लगे है, ये दुख नहीं तो कथी है हो, तो दुख ही सब है। और उस दुख का मूल्य कारण इच्छा है, इससे इच्छा है, सॉरी इच्छा है यहाँ पर। अब इच्छा क्या है कि सर मुझे बोर्ड एग्जाम में साढ़े चार सौ नंबर लाना है, ये क्या इच्छा है। अगर आप साढ़े चार सौ नंबर ना लाएंगे तो जी नहीं रहेगा, जीते रहिएगा, लेकिन साढ़े चार सौ नंबर आएगा तो आपका गर्व मरेगा, हम चार साढ़े चार सौ नंबर ले लिए, ये बात हो जाता है। और उन्होंने इस पर नियंत्रण के लिए चार उपदेश दिए हैं जो इस प्रकार है। दुख, जो कि इस पर निवारण अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो सुख निवारण के लिए आप चल जाइए कहीं एकदम अच्छे से जगह पे, ठीक है, साधु संत कहलाइएगा। दुख समुदाय, दुख समुदाय से दुख निरोध, दुख निरोध मार्ग, ये चार दृश्य है अगर आप स्वर्ग प्राप्त करना चाहते हैं तो। ये है आपके महात्मा बुद्ध के द्वारा, ठीक है। और ये जो है आपके महावीर स्वामी के द्वारा है। तो सब अपना अपना भाषण दिए हैं, लेकिन आपको जो अच्छा लगे वो अपने लाइफ में फॉलो जरूर कीजिएगा।
अब ग्यारह नंबर देखिए क्या करा कि बौद्ध संघ के कार्य प्रणाली को लिखे। बौद्ध संघ के कार्य प्रणाली को लिखे तो उत्तर में आपको लिखना है कि बौद्ध धर्म में संघ का महत्व स्थान है। किसका स्थान है? संघ का। मतलब संघ मतलब समझते एक तरह से ग्रुप समझ सकते हैं, जिसमें बहुत सारे लोग हो, महत्वपूर्ण स्थान है संघ का, क्योंकि बौद्ध धर्म का प्रचार इस संघ के माध्यम से ही किए जाते हैं। मतलब कि जो बौद्ध धर्म जो भी अपना उपदेश वगैरह दिए हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अकेला नहीं हो पाया है, ग्रुप के साथ हुआ है, और इसमें जो अशोक का सबसे बड़ा योगदान है, ठीक है। बौद्ध बौद्ध संघ की स्था, स्थापना गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला धर्मोपदेश के बाद पाँच शिष्यों के साथ किया था। पाँच शिष्य वो कौन के थे? गौतम बुद्ध किए थे सारनाथ में। कहा? सारनाथ में। बौद्ध संघ का गठन गणतंत्रात्मक प्रणाली पर किया गया था। इसे भिक्षुओं को कुछ खास नियमों का पालन करना होता था। क्या करना पड़ता था? ये जो भिक्षु वगैरह जैसे साधु संत अगर आप बनिएगा तो उसे आपको कुछ न कुछ नियम पालन करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए आगे चलते हैं। जैसे गुरुवा वस्त्र धारण करना, ये गुरुवा वस्त्र क्या होता है? गेरुआ, गेरुआ हमको ये पता नहीं है, बट अगर आपको पता होगा तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। श्वेत वस्त्र। चलिए आगे चलते हैं। ये जो गेरुआ का जो अर्थ होता है प्यारे, ये भगवा रंग होता है, जो कि पियर पियर कर सकते हैं, वो होता है, ठीक है। प्रातः काल भिक्षा मांगने जाना तथा दोपहर में भ्रमण करके धर्म का प्रचार करना, मतलब कहा जा रहा है कि प्रातः काल और मैं जाना और दोपहर में ही आ जाना भ्रमण करके, नहीं होता कि आप धर्म कुछ कुछ भिक्षा ही मांग लिए कि दे दे कुछ दे दे, वो होते हो गया, ठीक है। और उसके साथ के बौद्ध धर्म के बारे में विशेषता बता दिया कि हाँ इस तरह से जीवन जीना चाहिए, किसी को दुख नहीं देना चाहिए, नियम को अब फलना चिल्ला ये नियम वगैरह करते थे बौद्ध संघ, ठीक है। संघ के नियम की विशेषता यह थी कि प्रस्ताव नीति, कोई नीति वगैरह देते थे कि हाँ ये नियम आप लागू कीजिए फलना चिल्ला को लाने के बाद सदस्य की उपस्थिति में उस पर वाद विवाद करके मतदान के द्वारा किया जाता था। सभा की कार्यवाही के लिए 20 सदस्य का उपस्थिति होना अनिवार्य था। मतलब कि जो संघ बैठाए जाते थे या सभा किया जाता था उसमें कम से कम 20 होना जरूरी था। संघ में प्रवेश के लिए न्यूनतम उम्र जो है 15 वर्ष रखा गया था और ये किसके? महात्मा बुद्ध के द्वारा रखा गया था, ठीक है। अब आगे चलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको प्रश्न समझ में आ रही होगी। कोई कोई प्रश्न आपको लग रहा हो कि नहीं समझ में आ रहा है तो उसे आप दोबारा देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। बारह नंबर में देखिए क्या करा कि स्तूप क्या है, इसका निर्माण किस प्रकार किया जाता था। स्तूप क्या है, इसका निर्माण किस प्रकार किया जाता था, तो इसके बारे में उत्तर देखिए। स्तूप संस्कृत भाषा का शब्द है। किसका है? तो संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका अर्थ टीला या ढेर होता है। क्या होता है? टीला या ढेर होता है। किसका? स्तूप का, ठीक है।
महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद उनके हड्डियों को आठ भागों में बांटा गया। अभी जस्ट हम आपको पहले बोले हुए थे कि महा महापरिनिर्वाण का अर्थ क्या होता है? मृत्यु, मतलब स्वर्ग वास कर गए, ठीक है। और उसके बाद उनकी हड्डियों को क्या किया, उनके हड्डियों को आठ भागों में बांटा गया। जैसे ये क्षेत्र है, ठीक है, तो एक यहाँ पर दो, तीसरा तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, इस तरह से बांट दिया गया, अलग अलग जगह पर डाल दिया। और उस पर समाधि समाधि का निर्माण कराया गया। जैसे कह सकते हैं उस पे, जैसे नालंदा विश्वविद्यालय में देखिएगा तो एक शांति स्तूप है, उसी प्रकार बनाया गया, ठीक है, जिसे ही स्तूप कहते हैं। स्तूप का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में किया गया था। किसमें किया गया था? स्तूप का जो उल्लेख है वो सबसे पहले कहाँ किया गया था? ऋग्वेद में। भले पूछेगा नहीं, लेकिन स्तूप का आरंभ आरंभिक क्या है, प्रारंभिक स्वरूप अर्ध गोलाकार अर्थात तो उल्टा कटोरा के समान होता था। अगर आप जाइएगा शांति स्तूप जो कि कह सकते हैं राजगीर में है, वहां पर जो झूला टाइप में जो होता है ना, ऊपर से नीचे जाता है पहाड़ी, तो वहां पर देखिएगा तो एक तरह से टाइप में कटोरी के टाइप में है, ठीक है। और वहां पर दिखेगा तो आपको सोना के तरह प्योर लगेगा। हम वहां पर गए हुए हैं तो आपको बता रहे हैं, वहां पर सोना का सोना लगेगा। बहुत बच्चे वहां पर गए भी होंगे, मजा, मजा बहुत मजा आता है देखने में, बहुत अच्छा लगता है। और सबसे पहाड़ के सबसे ऊंचा पर चला जाएगा तो आदमी दिखेगा तो एक चींटी के समान आपको दिखाया जाएगा वहां से जाके, ठीक है। तो वही कहा जा रहा है कि अगर आप जीवन में अगर ऊपर से ऊपर चले जाते हैं तो आपके सामने जो है ना बड़ा से बड़ा आदमी आपको चींटी दिखाई देता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप उसे कुचल दे, बल्कि वो आपको फिर नीचे जाइएगा तो आप फिर उससे छोटा हो जाइएगा, उससे बड़ा ऊपर ही चलते रहिए, राइट। स्तूप का ऊपरी सिरा थोड़ा चिपटा हुआ रहता है, जिस पर धातु के पात्र रखा जाता है। स्तूप के चारों ओर ऊंचा ऊंचा दीवार बनाया जाता है तथा चारों दिशाओं में चारों तरफ से विशाल द्वार बनाया जाता है, जिसे हम तोरण कहा जाता है, जिसे क्या कहते हैं, तोरण कहते हैं। तो इस तरह से आपका ये बारहवां प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, ये प्रश्न भी थोड़ा सा स्तूप वगैरह इंपॉर्टेंट था। ये तो आप कह लीजिए तो ये तो अमृत है, क्या है, अमृत है भाई, अमृत कह सकते हैं ये वाला, ठीक है, अमृत इसे कह सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट है। चलिए, वर्धमान मतलब महावीर स्वामी के जीवन चरित्र पर प्रकाश डाले। तो इसमें देखिए, ये आप खुद से भी थोड़ा सा इसमें ऐड कीजिएगा, जो कि नोट्स हम बताए हुए उसको देख के, ठीक है। यहाँ पर उत्तर में लिखना है कि महावीर स्वामी जिनका जन्म 540 ईसा पूर्व में बिहार के वैशाली जिला के कुंडल ग्राम नामक गांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? बिहार के वैशाली, कहाँ? बिहार के वैशाली जिला कुंडल ग्राम में हुआ था, जो कि अभी मुजफ्फरपुर कह सकते हैं, वहां उस साइड में ही है, वहां पर हुआ था, ठीक है।
इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था। क्या नाम था इनके पिता का नाम? महावीर स्वामी के पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। एवं माता का नाम त्रिशाला था। ठीक है, इनका वास्तविक नाम वर्धमान था। इनके बचपन, इनके जन्म के सात, सात दिनों के बाद यहाँ पर तो हमें कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रहा है प्यारे, ठीक है, वेट, चलिए हमें यहाँ पर कुछ मिस्टेक लगा है जिसके कारण हम इसे रोक के इसे हटा देता है, दे, हटा देते हैं। देखिए सात दिनों के बाद उनकी माता की मृत्यु हो जाती है, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये गलत है। उनके जन्म के अवसर पर पंडितों ने भविष्यवाणी किया था कि बालक या तो चक्रवर्ती सम्राट बनेगा या तो महान संन्यासी, ठीक है, ये नहीं है। जन्म के ये लिया गया है गौतम बुद्ध के बारे में लिया गया है प्यारे, ठीक है। जन्म के बाद उनके शिक्षा दीक्षा की उचित व्यवस्था की गई, लेकिन उनका इनका मन इन कार्यों में नहीं लगता था, वे हमेशा चिंतित रहते थे। तो मेरे ख्याल से ये हम प्रश्न को हम मिस्टेक करते हैं, इसके लिए सॉरी, बट ये प्रश्न हम कहेंगे, ये जो वर्धमान जो देख रहे हैं महावीर स्वामी का जीवन चरित्र पर प्रकाश डाले, ये कह सकते हैं M.V.V.I मेरे प्यारे बच्चों, ये वाला प्रश्न हम जरूर आपको होगा तो आपको स्क्रीनशॉट लेके आपको हम Telegram पे डाल देंगे, ठीक है, याद रखिएगा ये प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट इसमें टाइपिंग के कारण इस पे पूरा का पूरा बैंड बज गया इसका, राइट। बट आगे आपको होगा, यहाँ पर देखिए महात्मा बुद्ध के जीवनी के ऊपर यहाँ पर ये दिया गया है, ये वाला प्रश्न जो है ये भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ से भी उठा लिया गया है। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म के पतन के क्या कारण थे, ये भी कह सकते हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जैन धर्म और बौद्ध धर्म एक तरह से छठी शताब्दी ईसा पूर्व में बहुत ही विशाल रूप धारण कर लिया था, जो कि बहुत ही ज्यादा तीव्र गति से कह सकते हैं अपना धर्म वृद्धि हो रहा था, मतलब अपना अपना धर्म, ये जो बौद्ध धर्म है वो तेजी से बढ़ रहा था। एक एक बैक इसका रुकावट क्यों आ गया, जो कि अभी के जमाना में इसे नामो निशान नहीं है, अभी वर्तमान में बोले अभी इसका नाम भी अभी नहीं सुनते होंगे। तो चलिए इसके बारे में समझते हैं अच्छे तरह से। तो कहा जा रहा है उत्तर में कि बौद्ध धर्म छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जितना तीव्र गति से बौद्ध और जैन धर्म का प्रसार हुआ, मतलब कह सकते हैं छठी शताब्दी ईसा पूर्व जब था उस समय ये जो बौद्ध धर्म और जैन धर्म जो था वो बहुत तेजी से बढ़ रहा था, नहीं होता है तो एकदम बढ़ने लगा, उतना ही तीव्र गति से महावीर और बुद्ध की मृत्यु के बाद इस धर्म का पतन प्रारंभ हो गया, जिसके कारण निम्नलिखित है। अब देखिए महात्मा बुद्ध और क्या कह सकते हैं महावीर स्वामी के जब मृत्यु हो गए तो इस धर्म का धीरे धीरे पतन होने लगा, और जितना गति से ये वृद्धि किया था उतना ही गति से बैठ भी गया, किसके, महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि धर्म, यहाँ पर हम कलर थोड़ा सा रेड कर लेते हैं, अब रेड ये नहीं हुआ है, अब रेड होगा। चलिए अब देखिए बौद्ध धर्म का बदलता स्वरूप, बौद्ध धर्म का बदलता स्वरूप देखिए क्या कर रहा है कि महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद बौद्ध धर्म में भी अनेक जटिलता आ गई। क्या हुई? अनेक जटिलता आ गई। साथ ही मूर्ति पूजा का समावेश हो गया। देखिए आपको पता होगा कि बौद्ध धर्म में क्या था, मूर्ति पूजा नहीं किया जाता था और ईश्वर वगैरह में विश्वास वगैरह नहीं किया जाता था, ये आपको पता होगा, नोट्स में आपको, आपको समझाए हुए थे। <clears throat> आ, हो गया। धर्म के पतन का कारण बना, जो इसके पतन का कारण बन गया। और मान लीजिए जो मूर्ति पूजा पे विश्वास नहीं करते थे, पहले हिंदू धर्म में क्या था, मूर्ति पूजा ज्यादा था, और ये बौद्ध धर्म बोले थे कि मूर्ति पूजा में नहीं विश्वास करना चाहिए, ईश्वर में विश्वास नहीं करना चाहिए, और आप उसी का नियम का पालन करेंगे तो क्या होगा, आप धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं, संघ के प्रवेश में बुरा यह बुद्ध के मरने के बाद बौद्ध विहारों में भिक्षुक भोग से लुप्त हो गए, जो इसके पतन का कारण बना। अब देखिए इसमें क्या हुआ, ऐसे नौजवान या ऐसे लोग इसमें प्रवेश करने लगे बौद्ध संघ में जो इसे कोई लेन देन नहीं रखते थे, बल्कि उसका गलत इस्तेमाल करने लगे, स्त्रियों के साथ, बौद्ध भिक्षुकों के साथ गलत व्यवहार करने लगे, जिसके कारण क्या हुआ, बौद्ध धर्म धीरे धीरे खत्म होने लगे। ठीक है, आगे पॉइंटों को समझते हैं हम, आप मुझे पूरा विश्वास है कि समझ में आ रहा होगा आपको। ठीक है, राजकीय संरक्षण, कोई राजा के द्वारा कोई भी संरक्षण वगैरह नहीं दिया जाता था, जिसके कारण भी कह सकते हैं समाज समाप्ति प्रारंभ में मौर्य वंश एवं पाल वंश के शासकों ने संरक्षण प्रदान किया, पर पाल वंश की समाप्ति के बाद किसी भी राजा ने बौद्ध धर्म का संरक्षण नहीं दिया, जिसके पतन का कारण बना। अब देखिए, अगर आपको कोई अगर राजा वगैरह पैसा दे रहा है तब आप चल रहे हैं, ठीक है, आपका जीवन चल रहा है, लेकिन जब आपके राजा जो है आपको पैसा ही देना बंद कर देगा तो क्या होगा, आपका संरक्षण धीरे धीरे पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा और आपका विनाश होना है तो होना है। ठीक है, बौद्ध धर्म का विभाजन क्या है, बौद्ध धर्म का विभाजन महात्मा बुद्ध के मरने के बाद बौद्ध धर्म हीनयान, महायान, थेरवाद एवं ब्रजयान आदि संप्रदायों में बट गया, जो बौद्ध धर्म का पतन का कारण बना। सबसे बड़ा तो तीन ही कारण था, हीनयान, महायान और ब्रजयान, ये तीनों के तीनों कारण थे जो कि अब हम आपको पहले नोट्स में समझा दिए हुए हैं। ठीक है, और ये आपका लास्ट है, हम कह सकते हैं ये M.V.V.I, ठीक है, क्योंकि हम आपको बार बार बोलते हैं जो हम इसमें से सात से दस नंबर के इसके पंद्रह क्वेश्चन है, पंद्रह क्वेश्चन में जरूर आपको लड़ेगा तो लड़ेगा तो जरूर आप इसे अच्छे से याद ही कर लीजिएगा। ठीक है, महात्मा बुद्ध की जीवनी और उपदेशों का वर्णन करें। महात्मा बुद्ध की जीवनी और उपदेशों का वर्णन करें। इतना तक आप देख लिए तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था प्यारे? सिद्धार्थ था। ठीक है, इनका जन्म कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ हुआ था? जो कि अभी नेपाल में है, वहां पर उनका जन्म हुआ था। किनका? महात्मा बुद्ध का। ठीक है।
इनके पिता शुद्धोधन शाक्य कुल के थे। किस कुल के थे? शाक्य कुल के एक अथी होता है, क्षत्रिय वंशी होता है, क्षत्रिय वंशी राजा थे। गौतम बुद्ध के जन्म के सातवें दिन ही उनकी माता महामाया का देहांत हो गया। अतः इनका लालन पालन प्रजापति गौतमी ने की थी। कौन की थी? प्रजापति गौतमी ने की थी, जो इसकी की थी, मौसी थी, ठीक है। और इसमें जब इसका जन्म हुआ तो उसको एक अति क्या है, एक साधु संत ने कहा था, या तो ये बालक, या तो ये बालक महा महान चक्रवर्ती सम्राट बनेगा। क्या बनेगा? महान चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, या तो ये बालक आने वाले समय में बौद्ध महाबौद्ध भिक्षु कहलाएगा। मतलब नहीं होता कि एक संत होता है, उसका राजा होता है, वो बनेगा। तो उसको दोनों में से कौन बना? ये महात्मा बुद्ध, ये सन्यासी बन गया। आगे देखिए, आपको जीवन अच्छे से हम समझा रहे हैं। गौतम बुद्ध की शादी 16 वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ कर दी गई थी। किसके साथ कर दी थी? यशोधरा के साथ। बहुत ही जबरदस्त 16 वर्ष की अवस्था में उसकी शादी कर दी गई थी, ठीक है। इनका एक पुत्र भी हुआ। इनका एक पुत्र क्या नाम क्या था? राहुल, जिसका अर्थ क्या होता है? रुकावट। कहा जा रहा है कि सफर के दौरान गौतम बुद्ध ने चार दृश्य देखा। अब देखिए, जब उसका शादी वगैरह हो गया था तो उसको बोल दिया गया था कि बचपन में ही या तो एक एक बड़ा सा सम्राट, चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, मतलब राजा, या तो बौद्ध भिक्षु बनेगा। तो उसके डर से, बौद्ध भिक्षु के डर से ये जो गौतम बुद्ध है उसको घर में ही बहुत ही ज्यादा कह सकते हैं स्त्री वगैरह से कुछ चीज की कमी नहीं होने देता, पानी, खाना पीना, कोई चीज का एक बार बोलता था आ जाता था। मतलब कि उसके बाहर की दुनिया से कोई लेन देन था ही नहीं। किसको? गौतम बुद्ध को। और जब वो बाहर निकले और जब भ्रमण करने, मतलब कि घूमने निकले, तो वो बूढ़ा व्यक्ति देखा, अरे भाई इसका शरीर बहुत ही कुचलायना है, बंठा जैसा हो गया है, तो इसका क्यों? तो वो राजा बताए कि सबको एक न एक दिन ऐसा ही होना है। ये ये सुन के गौतम बुद्ध को बहुत ही आश्चर्य होने लगे। एक बीमार व्यक्ति, जैसे नहीं होता है कि एक बीमार व्यक्ति जैसे जाता है तो उसका चलने का तरीका है लिहाजा अलग बदल ही जाता है। तो ये ये देख के भी बोला कि ये क्या हो रहा है, मतलब कि गौतम बुद्ध को एक तरह से कह सकते हैं इस सब के बारे में पता ही नहीं था पूरा, कतई कुछ नहीं पता था। कहा जाता नहीं कतई जहर, तो ये कतई कुछ ही नहीं पता था उनके पास, ठीक है। और इसके बाद सब, सब मतलब क्या होता है? लाश होता है। क्या होता है? लाश। तो उसको लाश के बारे में पता नहीं था, तो उसको राजा मंत्री वगैरह जो होता है वो बोला कि एक ना एक दिन सबको इस दुनिया से जाना है, मतलब मृत्यु उनका निश्चित है, ये बोला गया था। एक सन्यासी, अब सन्यासी को देख के ये निर्णय कर ले कि हाँ मुझे भी सन्यासी बना, तो ये साधु संत फकीर वगैरह जैसा बन गया वेशभूषा में। तो गौतम बुद्ध ने 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर दिया। गृह त्याग मतलब समझते हैं, अपने घर को त्याग कर दिया, अपने बीवी बच्चों को छोड़ के। राहुल जो है बेटा नाम है, उसका अर्थ होता है रुकावट, उसे छोड़ छाड़ के चल दिया, ठीक है।
बिना अल जल, बिना अन्न जल ग्रहण के छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में आठवें दिन वैशाख पूर्णिमा की रात निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। ज्ञान प्राप्ति के बाद वह बुद्ध कहलाए। मतलब जब उसको ज्ञान नहीं प्राप्ति हुई थी तब वह बुद्ध नहीं था, जब उसे ज्ञान प्राप्ति हो गई तब वह क्या कहलाए, बुद्ध कहलाए। अब यहाँ से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट आपको ऑब्जेक्टिव आ सकता है, हो सके तो आप इसे रट जरूर लीजिएगा, ठीक है। कहा जा रहा है कि महात्मा बुद्ध ने कितने दृश्य देखे, तो चार देखे हैं। कितने? चार। कभी कभी पूछ लेता है ऑब्जेक्टिव में। और कितने वर्ष तक तपस्या किया, तो छह वर्ष तक किया। कहाँ पर उसे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो निरंजना नदी के किनारे। किसके? निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे। कहाँ? पीपल वृक्ष के नीचे वैशाख पूर्णिमा के दिन में, ठीक है। ज्ञान प्राप्ति के बाद वो बुद्ध कहलाए। उसके बाद आगे पॉइंट में क्या करना है कि बुद्ध की मृत्यु अस्सी वर्ष की अवस्था में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में चंद्र द्वारा अर्पित भोजन करने के बाद हो गया। भोजन समझते हैं ना, इसमें तो जहर वगैरह मिलाया नहीं होगा, कुछ आकस्मिक मृत्यु कह सकते हैं, या तो हम आपको पहले वाले वीडियो में आपको बताए हुए थे कि उसको कुछ वरदान वगैरह मिल गया था फलना चिन्ना, उसके कारण हो सकता है। जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। जब उसकी मृत्यु हो गया तो उसे महापरिनिर्वाण कहा गया, याद रखिएगा। उनके अवशेषों को आठ भागों में बांटा गया, इसे ही स्तूप कहा जाता है। स्तूप उस पर बनवा दिया गया। तो यहाँ तक तो आपका क्लास ठीक था। अब हम आपको एक जरूर एक सजेस्ट करेंगे कि अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये आप फ्यूचर देख सकते हैं, ये सब मिलेगा। तो आप हमें इस नंबर पे या इस नंबर पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। हाल फिलहाल हम आपको एक चीज़ बता देते हैं कि ये जो चैप्टर चार है ना, उसका हम कुछ दिन में, मतलब कल परसों जैसे आज वीडियो डाल देंगे और कल आपको क्या होगा, टेस्ट हो जाएगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, Google पे जाना है, हम आपको मैसेज कर देंगे कि डला गया है। Google पे जाना है और आपको सर्च करना है Self Study Kundan Kumar. उसके बाद आपको देखिएगा फर्स्ट लिंक आपको self study Kundan Kumar study बताया, ये नहीं करना है। सेकेंड नंबर में देखिए आपको Online Test दिखाई दे रहा होगा, मॉडल पेपर, तो आपको Online Test पे क्लिक करना है, ठीक है। Online Test पे क्लिक करना है। तो अभी आपको क्या करना है, फिलहाल आपको चैप्टर तीन का भी टेस्ट दे देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ बंधुत्व जाति तथा वर्ग history का ही है चैप्टर तीन, इसका टेस्ट आप दीजिए जाके। देखिए कितना बच्चे ने टेस्ट दिया है, तो एक सौ पचासी बच्चों ने टेस्ट दिया है। आप भी जाके जरूर टेस्ट दीजिएगा और कल या आपको टेस्ट चार भी डला जाएगा। तो आज का जो क्लास है वो स्पेशली कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज का कमेंट हम सभी बच्चे का कमेंट देखेंगे, अगर आप कमेंट कीजिएगा तो प्लीज आप एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज का क्लास कैसा लगा। लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।